नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। मधुमेह या DIABETES यह एक बहुत ही गंभीर रोग है। इसे साइलेंट किलर भी कहा जाता है। संसार में मधुमेह रोगियों की संख्या दिन ब दिन तेज़ी से बढ़ते जा रही है। विशेष रूप से भारत में इसकी संख्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है। इस बीमारी में रक्त में ग्लूकोज का स्तर सामान्य से अधिक बढ़ जाता है और रक्त की कोशिकाओं में शर्करा का उपयोग नहीं हो पाता, यह मूत्र के द्वारा बाहर निकलता है। यदि यह ग्लूकोज का बढ़ा हुआ लेवल खून में लगातार बना रहे तो शरीर के कई अंगों में इसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। DIABETES का मुख्य कारण शारीरिक व्यायाम नहीं करना, मोटापा, ज़रूरत से ज़्यादा भोजन करना या ख़राब जीवन शैली होता है। DIABETES आपको है कि नहीं, इसका एक लक्षण है बहुत ज़्यादा भूख और प्यास का लगना, बार बार पेशाब लगना, त्वचा का रूखा सूखा होता जाना, घाव जल्दी नहीं भरना। आज मैं आपको मधुमेह के मरीजों के लिए एक बहुत ही आसान चमत्कारिक gharelu nuskhe बताता हूँ। यह उपाय बेहद ही आसान है। इसमें इस्तेमाल होने वाली औषधि विटामिन, मिनरल और कई और गुणों से भरपूर है, जो आपको मधुमेह के साथ साथ कई और भी रोगों में लाभ पहुंचाएगी। इस्तेमाल होने वाली औषधि का नाम है aam ke patte. आम का पत्ता हमें भारत में बहुत आसानी से उपलब्ध है। पहले आप आम के 10-15 कोमल पत्तियाँ लेकर उसे पानी के साथ किसी अच्छे बाउल में डालकर उबलने के लिए रख दीजिए। जब ये अच्छे से पूरी तरह उबल जाए तो इसे आप सारी रात के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए और दूसरी सुबह इस मिश्रण को छान कर इसे खाली पेट ग्रहण कर लीजिए। रोज़ाना खाली पेट इस मिश्रण को आप दो से तीन महीने उपयोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपका शरीर में DIABETES और मधुमेह की समस्या पूरी तरह से आप उससे मुक्त हो गए हैं और आप इस प्राकृतिक ayurvedic उपचार को आपको दो से तीन महीना बिना छोड़े, बिना गैप किए लगातार करना है और रोज़ दस पंद्रह आम की कोमल पत्तियों को उबाल कर उसे दूसरे दिन सुबह खाली पेट ग्रहण करना है। तो आप यह अचूक और आजमाया हुआ नुस्खा है। आप भारत के इन ayurvedic खोजों का उपयोग करिए और स्वस्थ रहिए। साथ में आप योग, कसरत, प्राणायाम जरूर करें। धन्यवाद।